Hello friends, good morning all of you. I am Devi Singh sir. आज फिर आपके लिए लेकर के आया हूँ इंडियन हिस्ट्री से एक नया वीडियो। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुछ धर्मों के बारे में। पहले भी मैंने आपको कुछ धर्मों के बारे में बताया है। इस वीडियो में हम आपको वैष्णव धर्म, इस्लाम धर्म और कुछ धर्मों के बारे में बताएंगे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जो वैष्णव धर्म जो होता है, मैं इसके बारे में आपको फ्रेंड्स जानकारी दे देता हूँ कि वैष्णव धर्म क्या होता है, कहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई है और इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है। तो वैष्णव धर्म के विषय में प्रारंभिक जानकारी उपनिषदों से मिलती है। इसका विकास भगवत धर्म से हुआ। नारायण के पूजक मूलतः पंचरात्र कहे जाते थे। वैष्णव धर्म के प्रवर्तक कृष्ण थे, जो वृषण कबीले के थे और जिनका निवास स्थान मथुरा था। कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम छांदोग्य उपनिषद में देव की पुत्र और अंगिरस के शिष्य के रूप में हुआ है। वासुदेव कृष्ण का सबसे प्रारंभिक अभिलेखीय उल्लेख बेस नगर स्तंभ अभिलेख में पाया गया है। विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है। दस अवतार इस प्रकार हैं: मत्स्य, कूर्म, वराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, बलराम और बुद्धि एवं कलिक। गुप्त काल में विष्णु का वराह अवतार सर्वाधिक प्रसिद्ध था। वैष्णव धर्म में ईश्वर को प्राप्त करने के लिए सर्वाधिक महत्व भक्ति को दिया गया है। भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र में छह तिलियां हैं। प्रमुख संप्रदाय, मत एवं आचार्य। वैष्णव संप्रदाय में का जो मत है वो विशिष्टता दैत्य रामानुज आचार्य हैं इसके। ब्रह्मा संप्रदाय दैत्य मत है, आनंद तीर्थ आचार्य हैं। रुद्र संप्रदाय शुद्धाद्वैत्य वल्लभाचार्य इसके आचार्य हैं। सनक संप्रदाय द्वैताद्वैत निम्बार्क इसके आचार्य हैं। प्रमुख संप्रदाय संस्थापक और पुस्तक इसकी जो है, प्रमुख संप्रदाय बरकरी संस्थापक नामदेव है। श्री वैष्णव इसका जो संस्थापक रामानुज ब्रह्मसूत्र से है, इसका पुस्तक का जो है लिया गया है। ये परमार्थ रामदास संस्थापक है, दासबोध पुस्तक है। राम भक्त रामानंद अध्यात्म रामायण से लिया गया है। अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया कंबोज के राजा सूर्यवर्मा द्वितीय ग्यारह सौ तेरह ईस्वी से ग्यारह सौ पचास ईस्वी ने बनवाया था। इस मंदिर में लगभग 10.5 फीट ऊँची भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित है। इस्लाम धर्म के बारे में अब हम आपको बता देते हैं फ्रेंड्स, जो हमारा वैष्णव धर्म था वो हम यहाँ फिनिश कर चुके हैं। इस्लाम धर्म में क्या होता है और इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, कहाँ से हुई। इस्लाम धर्म के संस्थापक हज़रत मोहम्मद साहब थे। हज़रत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। हज़रत मोहम्मद साहब के पिता का नाम अब्दुल्ला और माता का नाम अमीना था। हज़रत मोहम्मद साहब को 610 ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हुई। 24 सितंबर 622 ईस्वी को पैगंबर के मक्का से मदीना की यात्रा इस्लाम जगत में मुस्लिम संवत, हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। मोहम्मद की शादी 25 वर्ष की अवस्था में खदीजा नामक विधवा के साथ हुई। मोहम्मद की पुत्री का नाम फातिमा एवं दामाद का नाम अली है। देवदूत जिब्रियल ने पैगंबर मोहम्मद साहब को कुरान अरबी भाषा में संप्रेषित की। कुरान इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ है। पैगंबर मोहम्मद साहब ने कुरान की शिक्षाओं का उपदेश दिया। हज़रत मोहम्मद साहब की मृत्यु 8 जून 632 ईस्वी को हुई। इन्हें मदीना में दफनाया गया। मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद इस्लाम सुन्नी तथा शिया नामक दो पंथों में विभाजित हो गया। सुन्नी उन्हें कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास रखते हैं। सुन्ना पैगंबर मोहम्मद साहब के कथनों तथा कार्यों का विवरण है। शिया अली की शिक्षाओं में विश्वास करते हैं तथा उन्हें मोहम्मद साहब का न्याय सम्मत उत्तराधिकारी मानते हैं। अली मोहम्मद साहब के दामाद थे। अली की सन छः सौ इकसठ ईस्वी में हत्या कर दी गई। अली के पुत्र हुसैन की हत्या 680 ईस्वी में करबला इराक नामक स्थान पर कर दी गई। इन दोनों हत्या ने शिया को निश्चित मत का रूप दे दिया। पैगंबर मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी खलीफा कहलाए। इस्लाम जगत में खलीफा पद 1924 ईस्वी तक रहा। 1924 ईस्वी में इसे तुर्की के शासक मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने समाप्त कर दिया। इब्न ईसाक ने सर्वप्रथम पैगंबर साहब का जीवन चरित्र लिखा। मोहम्मद साहब पैगंबर के जन्मदिन पर ईद ए मिलाद उन नबी पर मनाया जाता है। भारत में सर्वप्रथम इस्लाम का आगमन अरबों के ज़रिए हुआ। 712 ईस्वी में अरबों ने सिंध जीत लिया और सबसे पहले भारत के इसी भाग में इस्लाम एक महत्वपूर्ण धर्म बना।
नमाज़ के दौरान मुसलमान मक्का की तरफ़ मुँह करके खड़े होते हैं। भारत में मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है। मक्का की ओर की दिशा को किबला कहा जाता है। आगे चलते हैं। आपका इस्लाम धर्म फ्रेंड्स में फिनिश कर चुका हूँ। अब हम और एक नए धर्म के बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ। ईसाई धर्म। ईसाई धर्म के संस्थापक हैं ईसा मसीह। ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ है बाइबल। ईसा मसीह का जन्म जेरूसलम के निकट बेथलेहम नामक स्थान पर हुआ था। ईसा के जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। तो ये आपका ईसाई धर्म की जो जानकारी है, मैं इसे आगे बढ़ाना चाहता हूँ। देखिए, ईसा मसीह के माता का नाम मैरी और पिता का नाम जोसेफ है। ईसा ने अपने जीवन के प्रथम तीस वर्ष एक बढ़ई के रूप में बेथलेहम के निकट नाजरेत में बिताए। ईसा मसीह के प्रथम दो शिष्य थे एंड्रूस एवं पीटर। ईसा मसीह को सूली पर रोमन गवर्नर पोंटियस ने चढ़ाया। ईसा मसीह को तैतीस ईस्वी में सूली पर चढ़ाया गया। ईसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह क्रॉस है। ईसाई त्रित्व में विश्वास रखते हैं। वे हैं ईश्वर पिता, ईश्वर पुत्र, ईसा, ईश्वर पवित्र आत्मा। बारहवीं शताब्दी से फ्रांस में आरंभिक भवनों की तुलना में अधिक ऊँचे व हल्के चर्चों के निर्माण प्रारंभ हुए। वास्तुकला की यह शैली गोथिक नाम से जानी जाती है। इस वास्तुकलात्मक शैली के सर्वोत्कृष्ट उदाहरणों में एक पेरिस का नोट्रेडम चर्च है। अब हम आपको बताते हैं पारसी धर्म के बारे में। पारसी धर्म के पैगंबर जरथुस्त्र ईरानी थे। पारसी धर्म के जो पैगंबर थे वो जरथुस्त्र ईरानी थे। इनकी शिक्षाओं का संकलन जेंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ में है, जो पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है। इनकी मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन तथा सत्कार्य। इसके अनुयायी एक ईश्वर अहुर को मानते हैं। इस धर्म के अनुयायियों को अग्नि पूजक भी कहा जाता है। अब हम आपको कुछ और जानकारी यहाँ देना चाहते हैं। मगध राज्य का उत्कर्ष। तो मगध राज्य का जो उत्कर्ष है वो कैसे हुआ? मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक बृहद्रथ था। इसकी राजधानी गिरिव्रज राजगृह थी। जरासंध बृहद्रथ का पुत्र था। हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार मगध की गद्दी पर 544 ईसा पूर्व में बैठा था। वह बौद्ध धर्म का अनुयायी था।
यह प्रथम भारतीय राजा था जिसने प्रशासनिक व्यवस्था पर बल दिया। बिंबिसार ने ब्रह्मदत्त को हराकर अंग राज्य को मगध में मिला लिया। बिंबिसार ने राजगृह का निर्माण कर उसे अपनी राजधानी बनाया। बिंबिसार ने मगध पर करीब बावन वर्षों तक शासन किया। महात्मा बुद्ध की सेवा में बिंबिसार ने राजवैद्य जीवक को भेजा। अवंती के राजा प्रद्योत जब पांडु रोग से ग्रसित थे, उस समय भी बिंबिसार ने जीवक को उनकी सेवा शुश्रूषा के लिए भेजा था। बिंबिसार ने वैवाहिक संबंध स्थापित कर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। इसने कौशल नरेश प्रसेनजित की बहन महाकोशला से, वैशाली के चेटक की पुत्री चेलना से तथा मद्र नरेश देश आधुनिक पंजाब की राजकुमारी क्षमा से शादी की। बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजातशत्रु ने कर दी और वह चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। अजातशत्रु का उपनाम कुनिक था। वह प्रारंभ में जैन धर्म के अनुयायी था। अजातशत्रु ने बत्तीस वर्षों तक मगध पर शासन किया। अजातशत्रु के सुयोग्य मंत्री का नाम वर्षकार था। इसी की सहायता से अजातशत्रु ने वैशाली पर विजय प्राप्त की। चार सौ इकसठ ईसा पूर्व में अपने पिता की हत्या का पर उदयन मगध की गद्दी पर बैठा। उदयन ने पाटलिग्राम की स्थापना की। वह जैन धर्म का अनुयायी था। हर्यक वंश का अंतिम राजा उदयन का पुत्र नागदशक था। नागदशक को उसके अमात्य शिशुनाग ने 412 ईसा पूर्व में अपदस्थ करके मगध पर शिशुनाग वंश की स्थापना की। शिशुनाग ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से हटाकर वैशाली में स्थापित की। नेक्स्ट आगे हम चलते हैं और आपको कुछ जानकारी इसके बारे में दे देते हैं। शिशुनाग का उत्तराधिकारी कालाशोक पुनः राजधानी को पाटलिपुत्र ले गया। शिशुनाग वंश का अंतिम राजा नंदीवर्धन था। नंदवंश का संस्थापक महापद्मानंद था। नंदवंश का अंतिम शासक धनानंद था। यह सिकंदर का समकालीन था। इसे चंद्रगुप्त मौर्य ने युद्ध में पराजित किया और मगध पर एक नए वंश, मौर्य वंश की स्थापना की। अब फ्रेंड्स हम आपको बता देते हैं सिकंदर कौन था। सिकंदर का जन्म तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में हुआ। सिकंदर के पिता का नाम फिलिप था। फिलिप तीन सौ उनसठ ईसा पूर्व में मकदूनिया का शासक बना। इसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व में कर दी गई। सिकंदर अरस्तु का शिष्य था। सिकंदर ने भारत विजय का अभियान 326 ईसा पूर्व में प्रारंभ किया। सिकंदर का सेनापति सेलुकस निकेटर था। सिकंदर को पंजाब के शासक पोरस के साथ युद्ध करना पड़ा, जिसे हाइडेस्पीज के युद्ध या झेलम का युद्ध के नाम से जाना जाता है। सिकंदर की सेना ने व्यास नदी के पश्चिम तट पर पहुंचकर उसे पार करने से इनकार कर दिया। सिकंदर स्थल मार्ग द्वारा 325 ईसा पूर्व में भारत से लौटा। सिकंदर की मृत्यु 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन में 33 वर्ष की अवस्था में हो गई। सिकंदर का जल सेनापति था निर्याकस। सिकंदर का प्रिय घोड़ा बऊ केफला था। इसी के नाम पर इसने झेलम नदी के तट पर बहु केफला नामक नगर बसाया। इस प्रकार फ्रेंड्स, हमने आज आपको बहुत सा बहुत सारी जानकारी आपको प्रोवाइड कराई है। सिकंदर के बारे में आपको बताया, कुछ अन्य धर्मों के बारे में भी आपको हमने बताया। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें, जिससे समय समय पर हमारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। Thank you.